हम सब मुसल्मान हैं और इस अमर से हम सब बाकिफ हैं कि इसलाम इप्तिदा से ही तारिक इनसानियत में फ्लैश पॉइट की हैसे से रहा है जिस दम इसलाम का वजूद नवी इनसानी के लिए हुआ उस दम से इसलाम दुनिया की सबसे बड़ी नियूस बनते रहा है चाहे अंबिया के अंबिया का मामला हो या अंबिया के बाद इस दीन के आइंदा आने वाले वर्सा का मामला हो जब रसुल एकरम स्ब्लाव अल्यूद ने इस दीन की खिर्मत की और अल्ला के दिये हुए इस पैगाम को नवे इनसाने तक पहुँचाया उस तबडिली के इस दुनिया ने एक ऐसी चेंज देखी जिसे एंसाइफलोपीडिया ब्रिटाइनिका कहती है दे एड़वेंट अफ इसलाम चेंज दे कोर्स अफ हुमन हिस्ट्री इनसानी तारीक का दारा अगर चिसकी चीज ने बदल दिया है तो इसलाम मज़द ने बदला है और ये ऐसी चीज है जिससे अपनी जमाने का कम्यूनिस्ट रजीम का सबसे बड़ा मुफक्र और हिंदुस्तान में उस वक्त के कम्यूनिस्ट जमाने का सबसे बड़ा लीडर एमेन रौव अपनी किताब में लिखता है कि इस वाज ग्रीटिस्ट चीज ग्रीटिस्ट रिविलुशन जो उस वक्त दुनिया ने देखा था इस इनकलाम ने ने सिर्फ उस वक्त दुनिया ने इनसानों के सामने हिदायत और रुष्ट का रास्ता आसान गर दिया बलकि तब से आज तक तमाम नवे इनसानी के लिए ये हिदायत और रुष्ट का मा Baptist का मामला बना हुआ है आज तमाम इनसानियत जिस दोर से गुस्जर रही है उसक्ते हम कुसी तरह वाकिट हैं जिस तरह आज से पहले हम से पहले आने वाले लोग वातिते हैं। दुन्या में जब से अल्ला और अल्ला के रसूलों की नाफर्मानी हुए आले लिए मुस्सलाम। तब से दुन्या ने सिर्फ फसाद देखा है। और फसाद इनसानों के अपने हाथों कमाया हुआ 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 इन्सानिये की बड़ी देदाद ने अल्लाह और अल्लाह की रिवी तालिमां से नहराफ किया है। उस वक्त भी नक्षा यही था कि इन्सानिये जुम तश्द्द्द्द्ध और बर्बरियत से मैफस चुकी थी। हारात इन्तहाई नागुफत बेहते, इफलाकियत का देवालपपन निकल चुका था और हर सथा पर गुमराही अपना जर्वा दिखा चुकी थी। और आज भी मौका यही है। लेकिन इस मामले को बदलने का काम उस रमाने में अंबिया ने किया और नभीों का सिलसरा बंध हो चुका है और अब यह काम एहलe इसलाम तो करना होगा। आज एहले इसलाम की तभी में अपनी जिखर रहे हैं और 20 सदी के अपनी मकसूस चलिज़ेगी है इस 21 सदी में आलगे इसलाम की सूरष कहल क्या है आज बिल्खुस मश्री के बुस्ता में मुसल्मान किस तरह की संदगी गुजार रहे हैं और आएंदा मुसल्मान नसल को किस तरह के राहे अमल को इक्तियार करना चाहिए ये एक ऐसा मुजव है जिस पर किसी खास और इस मामले में सबसे पहीम और दानिश वर्द शक्स को ही बुलाना मक्सूद था और हमारे दरमियान अल्ला के फंद उ करम से इस मामले के इंकिहाई नबास शक्स तश्रीफ फर्मा हैं जिनके तारुफ से हम आफरी साल मी वाकिव हो चुके थे और जिनकी किताबों से हम मैंसे अकसर तक्रीब पिछले तीस साल से वाकिव रहे होंगे वो हैं जिनाब डॉक्टर अबैदुल्लाफ पहद साथ डॉक्टर साथ मोहताज तावुक तो नहीं लेकिन तावुक देना बहराल सही रहेगा डॉक्टर साथ ने अपनी अप्टिदाई तालीम जाम जेतुल फला से हासिल की और बादाजां म.A. और पिएच डी की डिवी अलीकड़ मुस्लिम इनिवस्टी से हासिल है आप अलीकड़ मुस्लिम इनिवस्टी में फिलाल एसिस्टंट प्रोफेसर की हैसेद से काम कर रहे हैं 30 किताबों से जायद किताबों के मसंणिफ हैं एक सो से जायद आर्टिकल्स आपके इंटरनेशनल और नैशनल जरायद में पबलिश हो चुके हैं और आलमी पैवाने के मुफक्र और मुकरिर तस्लीम किये जाते हैं पीस टीवी पर आप मेंसे अक्सर लोगों ने आपको देखा होगा हमारे लिए इंतहाई खुशक्समती है कि आज इस हसास मूदू पर जिस पर नसे एक इनसान के संसिजिव होने की जरूरत है बिल्कि इंतहाई बारीक मुतारा भी चाहिए हमारे दर्मियान इसी कसम की शक्सियत तश्रीफ फर्माएं हम आपको पर उनके दर्मियान हाई रहे बगेर उनको दावत दे देते हैं कि आप तश्रीफ लाएं और इस अजियर से ख़दाब फर्माएं आपको अन्मान रहेगा आलम इसलाम की मुझूद रसूरत हार बिलकुस मश्रिक हुस्ता जिदालाच से गुजर रहा है उस पर आपका बयान मनसिर होगा हम आपको बराएंगे लिकि उसी शेयर के साथ जो आलमा इकबाल ने कहा था है वही तेरे जमाने का इमाम बरहक जो तुझे हाजिरों मुझूद से विजार कर दे देखे फिक्रिजिया तेरा लहु गर्मा दे फुक्र की सान चड़ा कर तुझे तल्वार कर दे डॉक्टर वैदुना फाल साथ रब श्रह ली सद्री वैस्द्री अम्री वह्रु लुदतम लिसानी अफ्कभु कॉली अभरुद बोग्त थी असलाम ओल्यक्म वर्क्राद्ट वर्कार्ण थी अज़र भीज़ू रेक्राद्ट। हमारे करव फर्मा और आप सब के महबूब जनाब सोहिल बशीरकार साब ने खुफम दिया और आपकी मुबबट आपकी कशिश और आपसे जो तालब के खातिव है तो मुझे यहां कशा कशा खीज के लिए है हाला कि मैं पिछले दो दिनों बड़ा मस्दूफ रहा और जहनी और दिमादी तोब बहुत ठका हुआ अपने आपको मखसूस करता हम लेकिन जब कोई ऐसा मौका मुझे नजर आता है जहां कि इसलाम और मुस्लमानों के मसाहिल से जिसके रखने वाले हजरात मौजूद हूं और उम्मीद की कोई किरण हो तो मैं अपना फरिज़ा समझता हूंगे उम्मत की इस बेजारी में जो रोल अदा कर सकूं उससे पीछे आज मिडिलिस्ट में खास तौर बस जम्होरियत दस तक दे रही है पिछले दो तीन सालों के वाकिया ने खास तौर से और बिछले एक देड़ दो तीन महीने के मसलसल स्यासी हादिसाथ ने कुछ ऐसी सूरत हाल प्यदा कर दी है कि मुसल्मान दो राहे पर ख़ड़ा हुआ है उसे समझ में नहीं आ रहा है कि ये इनकलाबाद जो मश्रक रुस्ता में जनम ले रहे हैं वहाँ उट किस करवड़ गाशने वाला है बाद लोग उसमें अमेरिका और मगरिब का चुह बिली का खेली का ट्रामा देख रहे हैं और बाद लोग नहाए चे खुशाहिं तरह पे से जमूरियत की इन हवालों को इसलाम की उमीद और इसलाम के इहया और इसलाम की बेदारी के ये उमीद अफ़जा परगान के तौर पर ले रहे हैं मुसल्माओं के बड़ी अथरीए अभी जो लीविया में नैटों के मसलसल हमले हो रहे हैं उनको इंतहाई सफ तश्वीश की निगाँ से देख रही है और आज से उतहार ये है कि मुसल्माओं बहुंसे एक उम्मत अपने आपको इस पोजिशन में नहीं पा रहे हैं कि वो कोई ऐसा फैसला ले सके जो उम्मत के मफाद में काम करने वाला सताव अठाव मुमालिक के आजाद सल्तनतों के मालिक होने के बावजूद आज हमारी सुरत आल ये है कि हमारे एक बड़े मुल्क से एक खातूम साइंस्दा को किडने पिया जाता है और पुरा मुल्क तमाशा देखता चला जाता है डर्टर आफिया एवटावाद आउपरेशन ने एक बड़े मुसल्मान मुल्क की बेवसी और लाचारी को पूरी तरह हमारे सामने आया कर दिया इंतहाई लाचारी और मच्बूरी की कैफियत है जिसमें आज मुसल्मान गज़ रहे हैं आजादी और मुखुद्मुटारी के नाम पर हमने जो मुल्क काइम की वहाँ भी हम इस पूजिशन में नहीं महसूस हो रहे हैं कि आजादाना तोर पर कोई फैसला ले सके उम्मत की फुलाव वैबूत के तालोग से और एक्तिहाई मुसल्मान गुर्कों की बड़ी आबादी जो अकलियत के तोर पर यॉर्म अमेरिका और दुनिया के दूसरे खितों में रहे है वो भी अक्सरियत के जारियत पसंदाना आजाएं के घेरे में रहने की वज़े से तकरीबन अपने दाइयाना मकाम को फरामुश कर बैठी गहर मुसल्मों और मुसल्मानों के दर्म्यान दाईया और मदूब का जो तालोग होना चाहिए था और उम्म को अम्मत दावत की हैजियत से अन्हें जिस मकाम पर फाइस किया था तुम वो बेहतरी उम्मत हो जो तुम लोगों को भगाई का हुम देते हो और बुराई से रोगते हो वो खैर उम्मत हादिसाद और इनकलावाद के जबगटे में तकरीमन अगाईब सी हो गई बहसे मजमुई उम्मत की मजमुई सूरते हाल धुद्धगटे में मुक्तला एक इबहाम सी कैफियत है अजीब और खजीब सूरते हाल है ऐसे में मश्रक उस्ता में ये जो तब्दीलिया नदर आ रही हैं उनके मुक्तलिफ ताबिरात और उनके नताइच और उनके इंटेप्रेशन्स स्यासी मुबस्रे, कावन निदार, दाविश वराम, थिंग टाइंस अपने अपने तावत पर प्रेश कर रहे हैं लेकिन पुरान पाक में अल्लह रब रिज्जत ने बहुत पहले ये एलान कर दिया था और हम सब का इस पर एमान हैं उनकी अपनी चाले हैं, अल्लाह की अपनी चाले हैं हाला कि उनकी चाले इतने खतरनाक हैं कि पहाय भी अपने जड़े से हिल कर रह जाए हैं एक पूरी दुनिया यूनी पोलर एक इस इंपरियरिज्म के साए में ये तरफा तरब पर एक बड़ी ताकत के साए में रहने की वज़े से सियासी और माशी तवादुर एक तरफ जुट जाने की वज़े से एक अजीब बेवसी की कैशियत में मुक्तला है लेकिन जो लोग खुदा राही पर एमान रखते हैं अल्लह रख लुजब की किताब पुरान करीम की अबदियत पर एमान रखते हैं और जिनका ये एकान है कि उनकी चाले अपनी जगे अल्लह की चाल अपनी जगे नूर खुदा हर कुफर की हरकत वे खंद रसन फूंकों से यह जरा और कुछारा ना जाए हमें एक पुरा यकीन है और इस यकीन की वज़े सिर्फ पुरान का करीम पर हमारा एमान ही नहीं है बल्कि सियासी तच्जिया भी उसके पीछे कि जो आलाग करवच ले रहे हैं वो इंशालला वुसलमारों के हम में रुफीर और बेहतर सारी थे हमने तो पिछले 40, 42 साव, 80 साव इंतहाई कर्ण के हावब पर गुजारे सबर रुस्री मुबार्ट ने 30, 32 साव का जबर इंतहाई जबर का दौर मिस्र में गुजारा मौम्र अज़ाफी 12 साव से इंतहाई बत्तरीन जबर की तस्वीर बना वैठा हुआ है सबर अली अब्दल्ला सालिह यवन ने पिछले 22, 27 सारों से जल्म की चक्की में वहाद आवान को पीस रहा है लेकिन जल्म और जबर की सिया राफ की एक इंतहा भी थी वो रफ शब वो राफ खत्म हुई अल्ला रफु लज़त का फर्मान है इन्नमा लुसर युसवा इन्नमा लुसर युसवा तंदस्थी के साथ आसानी भी है शब के बाद दिन भी आता है तारीकी उजाने में तब्दीर होती और तब्दीर होते दिखाई दे रही अभी मैं किछरे दिनों गारजियन के अच मद्मून पढ़ रहा था तो हमारे बरतानी रामानिगार खुद इस बात को किसी हम तर तक तस्लीम कर रहे है कि अज़ अरब्स आर निव चंपियन्स अफ डिमाकरसी इन दे वर्ड वो इस बात को तस्लीम कर रहे हैं और मेरा अपना तज़्जिया बहुत मुटसर और बहुत ही एक काईविर्म का अब्दाई तज़्जिया ये है कि डिमाकरसी जैसे जैसे प्रिवेर करती जाए ही वैसे वैसे इन्शालला इसलाम की हख में फज़ा हमवार होती चली जाए है अगर गुन्यादी हुख बहाद होंगे हिमन राइट्स की हिफाज़त होगी सिवल लिबर्टीज को पुरा मौखा मिले का काम करने का और हर एक को आजादिय फिट महसर होगी तो इसलाम की बरकतें रसूल रहमत स्वल लाई लिए सल्म की बरकतें पुरान करहिम की हकानियत और अबदियत को जाहिए होने का पूरा मौखा मिलेगा उन हालात में जबकि बत्तरीन जब सबर हुसनी मबारत ने और उससे पहले जमाल अदिन नासिर ने और उससे पहले शाहिए फारुख ने मिस्र में अमेरिका और रशा की दबाव में इसलाम पसंदों की उनके दिन का जैन अबरात की नीद उनके हराम कर रखी थी लेकिन सबर, इस्तिकामत, पामर्दी, खित्मत खाल, अखलाक हसना, माशी और फलाही इसकीमों का नफास इनका कुतूर नहीं यकी मुखकम, अमल पैहन, मुखबत, फाद है आलब, जिहाद जिन्दगानी में, हैं ये मर्दों की शवशी रहे ये जिमूरियत, फूलों में सजा करके नहीं पेश कर दिली इसके पीछे पुर्बानों का एक तवीर, पुर्बानों की एक लादवा और तवीर ज़द ज़द है जिन्दों की निगाहे को जानते हैं, इख़वारों मुस्लिमों ने अपने बेहतरीन, मुफसित, मुदबिर, लॉयर्स, डेटीर, इंजीनियर्स, जजिजिस, मसन्निफीन, अधीर, शहीदों के सफ में खड़ा किया सेद कुत्ब शहीद, माया नाज मुफसिर कुरान, अब्धुर गादिर अओदा शहीद, बहतरीन जज़, छसन इसमाईल अल-हुज़ईवी, शरीया को अकली कोल के ज़ज, छसन अबना शहीद, मुलक माया नाज, बहतरीन, काबिल लिड़, एक तबीन तारीख है, सेद उम और तिलमसानी, देखते चली काई ये इस पूरी तारीख में, मुलक के, मिसर की जो क्रीम है, वो पूरी है, इंजिनियर्स तरों डॉक्टर्स की, लॉयर्स की, मुसनिकों और अदीवों की कर्केशन है, वो इखवान से वावस्ता है, और बत्तरीन ज़ब और जुर के बाव लेने का जजबा, बत्तरीन ज़ब के बावजूद कांस्टिचूशनलिज्म और दुस्दूरियत की जद्द जहल, पॉलिटिकल इसलाम को लेकर के आगे बढ़ने का जजबा, उनका बंदिन नहीं पड़ा, आप मैसे जो लो, थोड़ी बादी वाक्तियत रखते हैं, उन्ह इसलाम के जद्द जहत करने वाले, अरद मुमालिक के बेहतरीन मसन्नफین और अधीमों और पानुनदानों को कितनी बत्तरीन सजाएं लीगें, रुमटे खड़े हो जाते हैं, यकीन नहीं आता है कि ये किस बोश्ट बोश्ट के इनसान थे जन्हों ने बत्तरीन सजाएं ब रामतुल्ल्ह आले हैं, उनकी खड़नों इसका पूर्दू तर्जिमा मुझूद, एक एक सफ़ खलड़ते जड़ी है, ऐसा रखता है कि जैसे ये पूरी दास्तान मेह दसाना है, जिसका हकिकत से कोई तालुक नहीं है, उमर तिलमिसानी की अटास ने पड़ी, यादों की अशर्प अशर्प अलुसत में अपस्तवार शाय हुई, और अशर्प अलुसत बैएक वक्त दुनिया के मुफसरे मुलकों से सिटलाइट के जरी चपने वाला दुनिया का सबसे बड़ा अखबार अरव अखबार, उसमें तकरीबन बैयारिस पिस्ते उनके इंटरू के शा अशर्प अलुसत के नमाइन देने, अपना मुदार्बा रखा, कि हम चाहते हैं, कि जो आपने जबर और जल्म की सियाह राख अपनी आपों से देखी है, उसे आईदा आने वाली नस्मों के लिए महफूस कर जाएं, और अखबार आपके खिदमत में नजराना पेश करने क अशर्प तयार, कुमर तिलमसाई ने कहा, महिखवान की तारीख को बेचना नहीं चाहते हैं, एक नया पैसा वसूल नहीं किये, पूरा इंटरूप शायर हुआ, अब उगुर्दू तर्जुमा यादों की हमानत की सुरत में हमारे साथ महफूज है, पढ़िये तो रोंटे खड़े हो जाते हैं, ये को ही लोग थे हैं, हमारे और आप जैसे लोग, हम भी इमान का दावा करते हैं, हम भी मुसल्मा, हम भी कलमा पढ़ते हैं, ला इलाव इल्लाह का विल्दू हम भी करते हैं, हम भी इस बात का एलाम करते हैं, कि हम मरते और जीते हैं, अल्लह के लिए के लिए हमभी बार बाar लाँ नमादों में इसका एलाम करते इन्नसलाटी वня सुकी वाया वामाती लिल्ह रब और रालमीन बार बार लाँ करते हैं अनल्ह रब लिज्जत के सामने जवाही पेश करते हैं ये कवाहित उन्होंने भी पेश की थी कितना फर्क है तो उन्हों कवाहियों में अंदाज कितना मुक्तलिफ कुर्बानिया कितनी मुक्तलिफ शहादतों की तारीख कितनी मुक्तलिफ एमान दावों से नहीं जाता इसलाम कहने की चीज़ नहीं होती करने की चीज़ होती इमान अमल का मुतालबा करता है शहाद रता है तक्रीरों से नहीं वजूद में आती बेला खुर्बानियों से वजूद में आती तब कोई कौन उभर करके इस पोजिशन में होती है कि आज दुनिया के सारे मुबस्टरी इस बात को तस्रीम कर रहे हैं कि मिस्र में इस वक्त सबसे बड़ी अपोजिशन पार्टी इखवान मुस्रमी और वो एलक्शन में हिस्सा लेने जा जिए उसने एलान कर दिया उसकी फरास्त देखी तोनी ब्लेयर जैसा आदमी सदर उसनी मुबारक के हटने के बाद वो एलान करता है कि इखवान कोई गवाइंबो नहीं धबराते क्यों हो तो बारक उबामा एलान करता है इखवान इस बार्टी फ्रेम अपावर वेस्स को तसलिए दिराते हैं इखवान हुकुमत भी बना दे जा रहा है धबराओं नहीं टॉप बोस्त इनके पॉलिटीशियंस परशान है इखवान के वजूद से कैसे थे बड़ी अपोजिशन पार्टी बनी और अज दुनिया का हर शखवान का नाम क्यों ले रहा है पुर्वानियां उसके पीछे खिदमता हैं उनकी इवागता हैं उनकी बेलौस खिदमत और दूसरे मुर्कों में आप जाएं तियनियसिया में कितने बड़ी-बड़ी पुर्वानिया दी उन लोगों में 20-22 साल तक कि उनिसिया की इसलामी तहरीक के सरवरा मुहमद राशिद अलगनुशी जिलावतन किये गिये लंदन में 20-22 साल तक जिलावतनी की जिलावतनी की जिलावतनी की गुजारी और लंदन में बाट करके उन्होंने अपने मुल्क इसलामी तहरीक की गयादत की उनकी एहलिया सुमया वनुर्शी बेतरी जर्नलिस्ट लंदन में बाट के उन्होंने एहाई इसलाम के खाथ देखे मदामीन लिखे फेस्बुक के उनके मदामीन आये और एक मौडरेट इसलामिक ठिंकिंग एहाई इसलाम के एक मौतदिल पसंदाना एक इसकी उन्होंने पेश की ऐसे नहीं उतलाबात आते हैं लोग तज्जिया करने वाले करते हैं लेकिन उनके पीछे जो खुर्बानिया हमको कोई नहीं यार रखता लेकिन हम अल्लह पर इमार रखते हैं वाले लोग हमें पुरान पर पुरा यकीन है हमें अल्ला की इस भुक्म पर पुरा यकीन है यॉविदून लेथू नूर लाह लियाफवाहीं Allah'a kina noreh, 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 Allah'a kina nore अल्हाँ का इक्षाद अगरामी है तुम मैंसे हर शख्स चर्वाहा है और हर चर्वाहा अपनी भीरों का फुद्धंदा है हर शख्वंदा है यह सिर्फ इख्वान का टारीख नहीं है यह हमारी अपनी टारीख है हर मसल्मा जिसको अल्ला ने शूर दिया जिसको अल्ला ने जरा सा फ़ह और समझ अता की वो इहया इसलाम की इस तारीख में हिस्ता अदा करने के गाबिल है और अगर वो उसका कमिट्मेंट उसकी अपिदत उसकी वाबस्तगी इसलाम के साथ है तो जहां कहीं दी है वो वो हिस्सा अदा कर रहा है यह यह इसलाम की इस मुहिम में हिस्सा अदा करने के लिए जरूरी नहीं है कि हराद में मुकविर हो हराद में खतीब हो हराद में किताबे लिखे अख़बाराद में इंटर्व्यू दे जहां जो जिस पोजिशन में अगर आपकी अविदत इसलाम के साथ है और आपको खुशी होती है मुस्लमानों की कामियादी से और आपके जजबात वावस्ता है इसलाम की तारीधात के साथ तो रास्ते खुब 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 निकलते है मुस्مान hélic Dadi रौदी रामत的 लावले ने एक बार पुमायाथा हिकमत ये है औरान पार में हिकमत की बड़ी तालीम दी गिई और लो इला सबीरे रभीका बिल खुब भल्माईजति लहसना विजा दिलेहुम बिल्लती ये अहसन अपने रख के रास्ते की तरफ दावत दो हिकमत के साथ हिकमत क्या है मुझा फर्माते है हिकमत ये है कि एक नदी जोर शोर के साथ बैटी भी निकलती साराओं से गुदरती रास्ते में चक्तान आते हैं तो चक्तानों से अपना सर नहीं पाड़ती हो बगल के रास्ते निकाल लेती जहां जो जिस पोजिशन में है नदी की तरह से बहते हुए एह्या इसलाम के रास्ते निकालता हुआ आगे निकल जाता है तरकी में क्या सुरत ए हाल की बत्तरीम कमालिज्म मुस्तफ़ कमाल पाशा ने خلافت عثمانیہ کے خاتمے کے بعد بدتری قسم کی ڈکٹیٹرشپ کا دور دورہ ہوا تھا اور نہ صرف یہ کی اسلام اور رہیہ اسلام بلکی عربی زبان عربی زبان میں ازانیں عربی رسم الخط مسجدوں پر تالے سب پر پاوندی لگا دی رہی اور ترکی دستون کے مطابق اسلام کا نام لینے والے کسی سیاسی پانچڈی کو الیکشن لڑنے کا حق نہیں ہے آج بھی آج بھی حق نہیں وہ ملک جس نے سلطنت عثمانیہ جیسے عظیم الشاہ دنیا سپر پاور مسلمانوں کے احیاء خلافت کا بڑا ادارہ دیا تھا آج مہا صورت حال یہ تھی مصطفیٰ کمال عطا ترک کے بعد کہ اسلام کا نام لینے والے کسی سیاسی جماعت کو الیکشن میں حصہ لینے کا حق نہیں تھا لیکن ستر بہتر سال تک وہ پروفیسر نجم الدین عربی رحمت اللہ حیالے ان کی قرمانیاں ان کی مسلسل ریاضت ہے آپ مثلا جو لوگ واقعی کو جانتے ہیں آٹھ بار مسلسل ایک کے بعد دوسری دوسری کے بعد تیسری چوتھی پانچمی چھٹی ساتمی آٹمی مسلسل پولٹیکل پارٹی بنائی جہاں ایک پولٹیکل پارٹی بنائی چھے سال دو سال چھے مہینے ڈیرھ سال کے بعد پابندی لگ دی سارے اصفززززززززززززززززززززززززززززززززززززززززززززززززززززززززززززززززززززززززززززززززززززززززززززززززززززززززززززززززززززززززززززززززززززززززززززززززززززززززززززززززززززززززززززززززززززززززززززززززززززززززززززززززززززززز जैसे उसे आजादी मिली दूसरी पार्डी बनाgs लग गए फिर इसलाम के एह एहा के लिए लिकिर इसलाम का नाम लिए बगए है कोँकि मुल् misin के इसकी अजासत नहीं थी हिपमत फर्रासत आईको फरासत अलमुमिन फईन्ह। यंजर् बेनूर इल्लह। होश्यार रहो एक मुसल्मान की फ्रास्त से वो अल्ला की रोशने से डालेट देखता है उस मर्द मुमिन की फ्रास्त देखिए इसलाम का नाम नहीं लिया जब जब कोई पुलिटिकल पार्टी बनाई इसलाम को कही तसकरा नहीं किये तुर्कों का शांदार माजी का हवाला दिया हम टर्की को उसके शांदार माजी की तरफ ले जाना चाहते हैं और दुनिया जानती थी कि तुर्की का शांदार माजी क्या है उस शांदार का हवाला दिया अबाव अजदाद की तारिख का हवाला दिया और आज तुर्की दुनिया का वाहिद मुल्क है जहां इस्लामिस्ट हुकूमत कर रहा है एक टर्म इलक्शन जीत के आए पांच साल उन्हें काम्याबी साथ गुजाए दूसरा टर्म भी उन्हें लिया रफ्रेंडम हुआ मुल्क में तबाव रहा फोच का उसके बावजूद अब्दुल्ला बुल मुहमत तय्यक अर्दगान भारी वोलों से जीत किया है ऐसे नहीं काम्याबी मिलती है उसके बीचे 72 साथ के खुर्बानिया है प्रॉफिसर निजम अदिन इर्बकार की रियाजत मसलसल जड़ ज़्याद फरास्ट तहया इसलाम का मतलग यह नहीं है कि जोरदार हंगामे हूं शौरबार नारे हूं इस्तियाल अंगेज बेयानात हूं पुर्शोर तक्रीरे हूं इनकलाब इसे नहीं आता है इनकलाब आता है खिर्मत खल्क से जब पहली बार नजम अदीन इर्बकार मेर का एलेक्शन लड़ा इस्तंबूल में और मेर जीत करके आए आपको मालूम है नजम अदीन इर्बकार किस पाय की शफियत थे हूं टाइंक इंडस्ट्री में उन्होंने जर्मानी से पिएज़डी की थी टाइंक इंडस्ट्री में जर्मानी से पिएज़डी की थी और जर्मानी का जो पहला टाइंक बना उसमें जो बारा इंजिनियर्स के टीम थी उसके सिप्रवाइजर नजम अदीन इर्बकार में वो आगा दर्जी की सलाइगत थी वहाँ जर्मानी में रह करके जैसे अलामा अकबाल ने नचूटे मुझसे लंदन में भी आदाबे सहर खेज हैं एहाई उम्मत का प्लान बनाया कहा लंदन में बैट करके मगरिम को अपनी आँखों से देखा उसके भुट्टी में उदर करके उसकी कंदोरियां उसके नकायस का मताला किया पलग के आए एहाई उम्मत का उम्मत को दिखाया इर्बकार ने जर्मनी में बैट करके मगरिम की तबाहकारियां इसलाम और मुस्लमानों के खलाख का मताला किया और पलग के जब आए तो पलिटिकल पार्डी बनाए पहली बार जब एलेक्शन जीत के आए इस्तंबूर का मेर बने तो उन्हों ने इस्तंबूर को एक आईडियल मुस्पिर्टी के तोर पर पेश किया क्या किया उन्हों ने दो तीन चीज़ें मैं आपको ब आपनेमिक्स में अनाटॉलिया प्रोजेक्ट के नाव पर जाना जाता है अनाटॉलिया के वो दूर दराज दी हातों के किसान जिनको कोई पूछने वाला नहीं था उन्हों ने उनको नकल मकानी किया अजाज़त दी और लाकर के बसाया उनको इस्तंबूल शहर में भारी आ पूरा करकट जो भरा रहता था जर्मनी से उन्होंने मशीने मखवाएं वो पूरा करकट के पूरा हमबार जमा कर राया इंडिस्ट्रीज लगवाएं उसके लिए ये दफ्तिय और जो कार्टून अब बनते हैं मसल्मान मसलिम दुनिया में सबसे पहली इंडिस्ट्रीज जो इसके लगाएं गई वो इर्बकान ने बहस्यत मेर के इस्तंबूल में शुरू किया रोजगार दिया उनको वो जो अनाइटोलियन मसलिम्स थे किसान गरीब मफिक उलहाद वो बहुत बड़ा असर्थ साबित वे इनके लिए वही आगे चल गर गर उन्होंने भदबूर सपोर्ट रताइद दी इर्बकान को आगे बढ़ने के लिए तो मेर्ट की हैसे से खामोश खिदमत का जो उन्होंने काम किया उसने उनके कैरियर को सियासी कैरियर को ताबनाग बनाए पिर जैसे जैसे उनके ये स्कीम माशी स्कीम और टर्की को माशी एकवार से कैसे मुस्ताकम बनाए जाए उसकीम बनाए उन्होंने पूरे मुल्क में इंडिस्ट्री का जाओ इचाया उन्हों जगे जगे कारफाने खुलवाए उन्होंने अमान के तराउन से धेरे धेरे टर्की आज मुस्मिन दुरिया का सबसे जादा एकॉनमिका लिए मजबूत मुल्क माना जाता है ये पूरा सहरा जाता है प्रोफिसर नजम अदिन इर्व में जब वो प्राइम मिनिस्टर के हैसे से जीत करके आए हकूमत बनाई तो मुश्किल से एक साल उन्हें ने हकूमत की मजबूर कर दिया रिजाइन करने के लिए मुल्क में फिर फूजी इंकलाब ना आये उसके मफाद के लिए उन्हों के डौर कर लिया खामोशी अखसे वह से मसायल थी इर्बकान चाहते थे कि हकूमत इस तरह से तश्कीर ना पाए डिफेक्शन हो गया उनकी पार्टी तेयर इर्दकार और अब्दुल्लागुल डिफेक्ट कर गए एक बड़ी मिजॉरिटी को ले करके और उन्होंने कंपरमाइज करके हकूमत बनाई जवाब यह होता था कि उस्तास कह रहे हैं तो प्रेकल सही कहते होंगे हमें कोई हख नहीं परुषदा है कि उस्तास की किसे सवाब का हम जवाब दें या उस पर तनकीद करें यह सादर यह तहम्मुल यह फरासथ यह फहम यह अंडर्स्टैंडिंग यह इंटराक्शन तब तर्की की तारिख में जिनकी निगाह है अनकों पढ़ें इर्बकान की तारीख को अब पूरी दुनिया में इहया इसलाम और इसलामी तबदीली का एक नया मॉडल तुर्की बन रहा है नया मॉडल बना तुर्की दुनिया में इनकलाफ कैसे आया इसलामी तबदीली कैसे आ इर्बकान मौडल के नाम से एक निया मौडल मतारफ हुआ है, एक निया मौडल बिर्कुल सामय है, जिसको वेस्ट कहता है, इस इस क्रेपिंग इस्लाम, वो इस्लाम जो हंगामों और तूफाओं के जरीये से नहीं, साथ की तरह से रेंकते हुए सुसाइटी में घुज गया, बड़ी खामोशी के साथ, अपनी फलावी इसकीमों के जरीये से, अपनी पहमूल के जरीये से, अपनी खिबतों के जरीये से, अपनी माशी इसकीमों के जरीये से, पनेट्रेट कर रहा है, गुज रहा है माशरे के अंदर, और वेस्ट मवस्तरियन कहते हैं, कि शायद, आलम इसलाम को अगर कोई रहनमाई मिल सकेगी अब तो वो तुर्की हो गाए अलमान बहुत पहले कह रहे थी अता मुमिन को फिर दर्गाहे हक से होने वाला है अता मुमिन को फिर दर्गाहे हक से होने वाला है शिकोह तुर्कमानी जाने हिंदी नुद्ग आरागी शिकोह तुर्कम तुरकों को रघखडवा, वो खिलाफत का, इह एक खिलाफवत, खिलाफ़त का रघखडवा tbsp थिव ओ दखडवा ऐसा लगता है कि फिर वो लोटने वाला है। ऐसा मावसूस होता है कि तुर्की आलम इसलाम के लिए एक मिशल राह के तोर पर इसलामी तबदीली के लिए एक ने मौडल के तोर पर काम करेगा जिसमें बहुत समझधारी होगी ग्राउंड रियालिटीज का रियलाइजेशन होगा इतराक होगा जिसमें अपनी कम्यों और क खामिया हैं नकायस हैं उनका मुहासबा और इहतसाब होगा और गारों पर इल्जाम थोपने के बजाए अपनी गुफ्टगू का रुफ दूसरों की तरफ मौडने के बजाए अपनी तरफ खिताब का रुफ अपनी तरफ होगा इस वक्त बहसित मजमुई उम्मत मुस्लिम जिन सुरत हाल से दोचार है, फिक्री तोर पर, उसमें बड़ी औरहाली की जरूरत है, बहुत औरहाली की जरूरत है, जबरदस्क औरहाली की जरूरत है, ये जुजवी इस्तलाहा, जुजवी मतालबे, जुजवी इसलाही मनसूबों से काम नहीं होगा, पूरी मिशिनरी, बेहतर इंटरेक्शन बेहतर इंटरेक्शन वो इंटरेक्शन जिसमें दाई और मतगू के दर्मियान उम्मत दावत और उम्मत अजावत के दर्मियान इफाम उतफहीन महबत लव अफेक्शन की बुनियात पर तालुकात उस्तवा किये जाएं माफ कीजिएगा मेरे गुफ्तवू का रुख कहीं और जा रहा है लेकिन पूरी हमारी फिक्ष इस्लामी तारीख उलमा ने जो फिक्ष का लिट्रीचर तेयार किया है उसमें गार मुस्लिमों के साथ तालुकात की जो नौईएत रही है अगो नौईत कांग करने वाली नहीं हमारे उलमा ने फिक्ष में गहर मुस्लिमों के तालुक से जो कलैसिफिकेशन किया तरज़ा बंदी की उसमें तीम पिसमें गहर मुस्लिमों या तो वो जिम्नी बन करके इसलामी रियासत के अमनों में रहे या तो आजजी तोर पर इसलामी हुकोमत से इजाज़ ले करके खयाम करें मुस्तामि बन करें या फिर वो दुश्मन बन करके हर्भी बन करके इसलामी मुलक के खलाफ ज़न कर रहा हूँ तीन पोजिशन्स बनाई हैं हमारे फख़ाने आज वो तीनों पॉजिशन्स काम करने वारी नहीं है आज दुनिया में कोई दार असलाम नहीं है कोई दार असलाम नहीं है बड़ी अजीब हो खरीब बात लग रही है आज दुनिया में कोई दार असलाम नहीं आप कह सकते है कि कोई एक खिता दुनिया में ऐसे है जहां अपने पूरी रूफ के साथ अपने गायात और आला नस्बलेजान के साथ कार फर्मा हो कोई मुल्क नहीं आप तह सकते हैं दुनिया में कोई एक खिता ऐसा जहां बहुत सित मजबूव दारुरहर्ब हो फुकान ने जो दारुरहर्ब की तारिफ बयान की है आज तो पूरी दुनिया एक प्लूरल ससाइटी बनके रह रही है प्लूरलिजिम है गलॉबराइजेशन है मुसल्मान हर मुल्क में आबाद है गहर मुस्लमों के साथ रह रहे हैं उनसे इंट्राक्शन हो रहा है माइनारिटी की तोर पर रह रहा हूँ या पावर शेयर कर रहा हूँ तो आज ना भही से मजमुई एक्स्क्लूसिबली इन दा इस्टिक्सेंस अफ जूरिस्पूड़िन्स नाइजर देर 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 दारुलिस्लाम नादेर दारुल्हर्प हमें अब गहर मुस्लिमों के साथ इंट्राक्शन के कुछ ने हुसूद बनाने पड़े है ये इस्लामी तिंकिंग इबाद में कर रहा है हमें डेवलोग करना पड़ेगा एक नहीं तिंकिंग को वो तिंकिंग जो प्रफसर नजम الدिन इर्बकार ने डेवलर्प्रिटर की अगर मुनों ने क्लाइसिकल लिट्रीचर की एक रिवायाती तसवर को एड़ाप किया होता तो आज वहां भी कमालिज्म उसी तरह से गालिब होता इस्लाम वहां हुकूमत ना कर रहा हो ये रियलाइजेशन एकवान-ूल-मूस्लिमों के आप पाया जाता है एक अरसे तक जबरो तशद्दुत के साय में परवान चड़ने ले बाद एकवान-ूल-मूस्लिमों ने भी ये रियलाइस किया कि बदलते ही लिया हालाग में हमें अपने स्ट्रेटिजी को हिक्वान-ूल-मूस्लिमों को बदलने की जरूरत है ये पहली बार उनकी तारीख में हो रहा है कि उन्हों ने एक सियासी पार्टी अलग से बनाई एकवान-ूस्लिमों ने इससे पहले एकवान-ूस्लिमों के नाम से ही उकाम करते रहें आप जानते हैं और किसी भी ना जमाल अब्दुनासिद ने ना सदर उस्लिमों मुबारक ने किसी ने भी उनको इकवान-ूस्लिमों के नाम से काम करने की अजादब नहीं है उन जब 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 एलक्शन वहा हुआ इकवान के उमिदवार आजाद उमिदवार के तवर पर खड़े हुए एलक्शन में वो कामियाँ होते रहें तमामतर फ्राट और तमामतर अन-फेर मींस के बावजूद ये पहले बार उनकी तारीख में हो रहा है कि एक सियासी पार्टी वो बना रहे हैं बना चुके हैं और अब वो पार्लिमेंटर एलक्शन में हिस्सा लेने के लिए पर तौर रहे है तो जो बद्रे हुए हालात हैं उसका इत्राग इख्वाम भी कर रहे है एक नई इस्लामें थिंकिंग की जरूरत है खवादीन का जो मकाम और मरतबा है सुसाइटी में हमारे है फुका ने जो दे रखा है हमारे उल्मा ने दे रखा है आप कैसे मज़ते हैं आज के जमाने में वो वरकेबिल है हमारा कुर लिट्रीचर इस तरह से डिवलफ हुआ है जैसे कि खवादीन का मैदाने का वो उनका अपना घर है घर के अंदर हमें उनको बंद करके रख दिया और हमारे ये नकल करते हैं वो घरों के अंदर वकारा सकीनत के साथ बैठी रहें जो कि अजवादे मुताहराद के लिए खास था रसुल्लाह स्लिएल्लाह के जमाने में पुरान करीम के अंदर दोरे खलाफत राशिदा ने बनू अमयां के लिए बनू अबास के जमाने में यहाँ तकी उस्मानी खलाफत के जमाने तक ख्वातिन समाजी मैदान में पूरी तरह से मतहर्वे रही उनको तमाम आज़ादिया हासि ले हज़रत अमर फारूख रजियल्लाहु ताहलानों ने मदीना की मार्केटिंग का ओर सियर केर प्लेगर एक खायतून सहादी रसूल को बनाया रिवादात में आता है कि वो जब निकलते थी मार्केट की निगरानी करने के लिए तो अपना दुरूरा हिलाते ही में चलती थी किसके अंदर हिम्मत है उन्हों ने बनाया था रसूल पाक अजबादे मताहरात में से हजरत आईशा सिद्दीगा रजियल्लाहु ताहला अन्हा ने जो महफिल दर्स मुकरर्र की जो कुरान करीम की तफसीर बयान की उसमें मर्द और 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 अटेंड करते थे उन महफिल उमर फारूख के जमाने में। हजरत उमर फारूख के जिसे ही कि ख़वातिन अगर मस्जदें में ना जाएं हालाग हो चुके हैं। उनके सहरजाले, हजब अबदल्लाह ईपने उमर की बीवे ने इतरास किया। कि उमर कौन होते हैं। खवादین को बुनियादी हम से महरूम करने वाले जिनको अल्ला के रसूल ने मस्जिद में जाने के अजाज़त दी थी हम डंगे की चोड़ पे जाएंगे और हदरत उबर खामश रहे तफक्र रियलाइजेशन understanding हमारे सामने जो असल मसला है वो पुरान और हदीश के नसूस है text ये नसूस ये text unchangeable इसमें कोई तारीफ नहीं कर सकता किसी कोई अजाज़त नहीं दी जा सकती जैसे जो नस है अल्ला के रसूल की जो हदीश मुबारक है पुरान करीम की जो आयत है हमारे उस पर अमल करना है लेकिन उनकी जो ताभीरात है उनका जो फाहन है उनका जो रियलाइजेशन है चाहे वो अमार अभु हनिफा के जरीए से हो अमाम मालिक के जरीए से हो अमाम शाफई के जरीए से हो अमाम जाफर सादिक के जरीए से हो या इमाम हमद इबन भर्मि परभर के जरीए से हो या बाद के दूसरे मुच्जदिदिन और मुस्रीए से हो ये सब इनसानी तावीरात है ये उमाद, ये फुक़ाद, ये उलबा, ये मुच्जदिदिन, ये मुस्रीए इंतहाई मतबर्ड, मुकद्स, काल लेहतरा, लेकिन इंसान है, उनसे खल्टियां हो सकती, अपने जमाने के हालात के लिहाज से, उन्होंने कुछ ताविरात की, उसको नाफिस किया, जो उस जमाने में बेहतरी ताविरात थी, आज हालात बदले दिये हैं, जरूरत है कि मुस् परार करीम की आयात को सामने रखकर एक नई थिंगी डवलप की जाए, आईने नौ से डरना, तर्जे कोहन पे अड़ना, मन्जिल यही कठिन है कौमों की जिन्दगी में, लेकिन आज हम बहसे कौम और उम्मत के, जहां पहुँच चुके हैं, वो गाड़ी रिवर्स्टिया बैट नहीं हो सकती, पीछे नहीं जाए गी गाड़ी, तहजीर की गाड़ी हमेशा आगे जाती, आज अरब मुलकों में जो जुम्मोरियत आ रही है, उसको पीछे नहीं खटेला जा सकता जिसे प्लिमत पर भी, हां उस जुम्मोरियत को इसलाम के हक में जादा मुफीद और का आरामत बनाने के लिए एक्दामाग करने की जरूरत है, उसके लिए एक्दामाग करने की जरूरत है, सियासी सते पर भी, माशी सते पर भी, और ठिंकिंग की सते पर भी, मुस्लिम साइकी को, मुस्लिम माइब को चेंज करने की जरूरत है, रियलाइजेशन की जरूरत है, قرآن और सुन्त के नसूस को सामने रख करके नई तादिराग की दरूरत ये इखवान भी कर रहे हैं और ये ही तुर्की में प्रोफिसर नजम अदिर्बकान और उनके मौावनी मुहम्मद तय्यम अर्दगान और अब्दुल्ला गुल और दूसरे रहनमा कर रहे हैं इखवान की जो तारीख है वो सब्र और अजमत की तारीख है एक तरफ सब्र और अजमत है दूसरी तरफ रियलाइजेशन है दोनों साथ साथ चलते हैं ना हम अजमत को छोड़ सकते हैं और ना इद्राग को छोड़ सकते हैं इद्राइक के पीछे अगर अजीमतों की तारीख नहो तो इद्राइक महद एक बहाना बन जाता है खुद बदलते नहीं कुराँ को बदल देते हैं भी इस दर्जा फकिहाने हरम बेतोसीक कुरान को नहीं बदला जा सकता है कुरान के नफास के लिए होने वाल जैद यजदयर के पीचे अजीमतों और शेहदतों की तारीख जरूरी है अजीमतें भी होती हैं शेहदे बहुती हैं और उसके साथ रियलाइजैशन भी होता है इस्टिहाद भी होता है बदले विए हालात में नई राहे तलाश करने की तक्निक भी होती है, जिसको हमारे फगहान इस्तिहाद और क्यास कहा है, इस्तिहाद नाम है, नए नए उलूम को हासिल करके, साइंस और टेक्नालोजी में दर्थ पैदा करके, मुस्लिम कुम्मत के फलाह के नए नए मनसूबे बनाना, पुरान सुन् और उन मनसूबों के नफास के लिए शादतों और अजीमतों की तारीख रकम करते चले जाएं, ये दोनों साथ साथ चलते हैं, इकवान में यही किया, अगर आप उनकी शादतों की तारीख पढ़ें, सिर्फ एक वाक़ा सुनाता हूँ अब उसके बाद उनकी जिनका इकवान से कोई तालुक नहीं था पहले, जब उन्हें इस जर्म में जबरदस्ती उठा करके कि ये इसलामी अदब पे काम करते हैं, नासिब ने जेलों बंद कर लिए, तो जेल में जा करके उनका इमान ताज़ा हो गया, इकवान जॉइन कर लिया हुना, महां से प्रूदादे इक तिला, एक वाक्या मैं आपको सुनाता हमें, कि कौन सी अधिमत की ये तालिख, आहमद रायफ कहते हैं कि एक दिन ये तालिख जेल में कोहरान समझ गया, हम लोगों को फोजी प्रेट कराई जा रही थी, फोजी सारे कईदियों को प्रेट करा रही थी, हम हमने देखा कि एक तरफ से सैकुड़ों मर्द और सैकुड़ों होड़ते हैं, और कोड़े बरसाए जा रहा हैं और भागी चले जा रहे बेताशा, मालूम हुआ कि ये कैदियों की नई खेप है, जो पकड़ के किसी गाव से लाई रही है, पता चला कि एक मिसर के बहुत कि यहाद किरदासा एक बस्ती है, वहाँ की एक कहानी, वहाँ की बेचारे गरीब किसान, जिनको पकड़ के लागे जेलों में बंद किया गया है, जब उन्हों ने तहपीक की तो पता चला कि एक मिसरी फोज का कैप्टन जनरल फोजी, किसी इखवानी को पकड़ने के लिए एक गाँ पे छाता माना, इत्तिफाक से इखवानी को पहले से पता चल गया, वो फरार हो गया, वहाँ उसकी निगा एक लड़की पर पड़ गई, खुबसूरत लड़की, वो अड़ गया वहाँ कि ने मैं इससे शादी करूँ, गाँवारों ने समझाया कि इसकी मगनी हो तुम्हें शादी करनी है, कहीं हो रिष्टाते करूँ, चुपचाब वाबस चला है, दूसरे दिन पूरी एक बिटेलियन लेकर पूरे गाँपो घेर लिया, अपने उपर के हुकाम से उसने इजादत ले कि वहा दाहिशत गर चुपे गी है, और जब तक बिटेलियन नहीं हम उसको कबदे में नहीं कर सकते हैं, हम एक इखवानी को पकड़ना है, बहुत बहुत भाद आशक गर्द है, हुगमत के खलाफ इनकलाब बर्पा करना चाहे था, इजादत बिल गए, जनरल फोजी अपनी पूरी वेटेलियन के साख गाउं को घेर लिया, गाउं वारों कि किसान शहीद हुए, और दो चाहर फोज के लोग पी शहीद होगी, वासल जहन्नों में, वहां से बिटेलियन वापस आगे, अगले दिन पूरे गाउं का फिर से, तीसरे दिन पूरे गाउं का फिर से घेराओ किया, और एक एक को पकड़ के ग्रिफतार किया, वहां से और पांच-सो और्तों की लिस्ट बना कर गिरिफतार कियों, और उन्हें गिरिफतार कते हैं, गाली हों में भर करके, जेल के आंतर ठूस दिया ले, वह कहते हैं कि यहमारी ऐक्रेट जारी इह थी कि देखा कि पांच-सो मर्दों और पांच-सो ओड़तें कोड़े बरसाय ज ये कायक उनको खुखम दिया गया, मर्दों को कहा गया कि रुखु के बजुक जग जए तमाम 500 मर्द, और अउरतों से ग्यायाने ओपर सवार हो जाओ, वो 500 आउरतों 500 मर्दों पी उपर सवार हो गई, उनको खुखम दिया गया कि तेज दोड़ो, और पीछे से हंटर लेकर के फोजी दोड़ा रहा है अगर दोड़ा भी किरे या कदम उनके सुस्त हुए तो हंटर पर असरा पीछे से ये कहानी उन्होंने अलबवागत सुदारुदादी अब्तिला में नकल की है सिर्फ एक कहानी मुस्मिल मुबारक के दौर में मुसल्मानों पर किस किसम के बत्तरीन मजालिम रवा रखे गए अहमद राइफ कहते हैं कि उसके अगले ही दिन से अगले ही दिन स्यद कुत्व शहीद रहमतुल्ह आलाई रहा उने उनकी बैरिक के सामने उनकी बड़ी बहन को पकड़ के लाएगे स्यद कुत्व को एक कावस दिया ले कि इसके दस्खत करो दस्खत करो कि मेरी बहन आवारा बच्चलन है ये फहश का इर्टिकाब करती पेशा करती से इसकुत्व ने इंकार करती बहन को घर से उठाय गया स्यद कुत्व की आँखों के सामने उनकी बहन को मादरजाब नंगा कर दिया स्यद कुत्व ने इंतहाई अजियत के आलम में आँखें बंद कर लिए बहन हाथ जोड़ करें मिन्नस समाज़त कर रही भहिया तुम लिख दो अपनी जान बचा लो अपनी जान बचा लो तुम तुम इस बुल्ड की अवामत हो तुम्हारे लिखने से कोई फरक पढ़ने वाला नहीं अल्लह जानता है कि मेरा क्या किरदार खुदा के वास्ते तुम साहिं कर दो स्यद कुत्व रोचे वे कहते हैं तुम्हारे लिए मिसाइब पेश्गी है मैं वित लिए मिसाइब पेश्गी है सवाली बेगी मेश मतस्द करूँ